नमस्कार, Money Mantra में आपका स्वागत है और आज हम बात करेंगे hotel industry के बारे में। जी हाँ, hotel industry और टूरिज्म टूरिज्म इंडस्ट्री जो कि बिल्कुल कदम से कदम मिलाकर चलते हैं, लेकिन हिंदुस्तान में एक तरफ सरकार टूरिज्म को बढ़ावा देना चाहती है, इनक्रेडिबल India बनाना चाहती है और इसको सबसे बड़ा डेस्टिनेशन दुनिया में बनाना चाहती है, लेकिन दूसरी ओर उसको जो सपोर्ट करने वाली इंडस्ट्री है जो कि hotel industry है, उसका क्या हाल है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। हमारे साथ में दो खास मेहमान हैं जो कि पच्चीस पच्चीस साल से इस इंडस्ट्री से जुड़े हुए हैं। दोनों नौजवान थे जब इंडस्ट्री में आए, लेकिन अब काफ़ी समय उसको हो चुका है। Anil Bhandari साहब जो कि चेयरमैन है AB Smart Concepts के, और सिर्फ वो हॉस्पिटैलिटी इंडस्ट्री नहीं, साथ में जो इसका बैकअप जो होता है टूरिज्म का, उससे जुड़े हुए हैं। Hotel corporation of India के आप डायरेक्टर रह चुके हैं बहुत साल तक, और आईटीसी ग्रुप से जुड़े हुए हैं, इंटरनेशनल ट्रैवल हाउस से जुड़े हुए हैं। और Mandeep एस Lamba जो कि मैनेजिंग डायरेक्टर और सीईओ हैं Ten hotels के, और साथ ही वो भी हिंदुस्तान की बड़ी होटल चेन्स के साथ में जुड़े हुए हैं और दोनों ही इसको बड़ी अच्छी तरह से जानते हैं व्यापार को। लेकिन मैं जल्दी से पहले ख़राब खबर आप लोगों को देता हूं शुरू में कि जो यूरो मॉनिटर है उसके हिसाब से 2009 जो इस साल चल रहा है, इसमें अराइवल्स दुनिया भर में आठ फीसदी कम होंगे और फ्लाइट्स जो हैं वो चौदह फीसदी कम होंगी और होटल सेल्स जो हैं वो सोलह फीसदी कम होंगे। ये उनका अनुमान इस साल के लिए है, क्योंकि मंदी का जो दौर है वो अभी भी चल रहा है। हिंदुस्तान की अगर हम बात करें तो हमारी परफॉर्मेंस जो है सिर्फ टूरिज्म सेक्टर की, जिससे कि होटल सेक्टर जुड़ा हुआ है, उसमें अगर देखा जाए तो कोई चार लाख अड़तालीस, चार दशमलव अड़तालीस लाख टूरिस्ट अक्टूबर में जो हैं वो हिंदुस्तान में आए थे, जो कि पिछले साल से कम है। यानी यहाँ पर भी मंदी का असर देखा जा रहा है, जो लोग बाहर से आया करते थे वो कम आ रहे हैं। और इसके साथ ही जो अर्निंग्स हमारी जो हैं वो भी कम होती जा रही है। मैं आपको यहाँ पे बता दूं कोई 50 बिलियन डॉलर इंडस्ट्री है टूरिज्म हिंदुस्तान में। पाँच फीसदी हमारे जीडीपी का हिस्सा जो है वो सिर्फ इस इंडस्ट्री से आता है और इसमें करोड़ों लोग जो हैं उनको नौकरी मिलती है, क्योंकि एक जब टूरिस्ट आता है एयरपोर्ट से तो उसको वहाँ पर लेने के लिए एक टैक्सी वाला जाता है, उसकी नौकरी जुड़ी रहती है। उसके बाद में वो होटल जाता है, वहाँ उसकी नौकरी जुड़ी रहती है। जो टूर टूर ऑपरेटर है उसकी नौकरी जुड़ी रहती है। होटल में आप समझ सकते हैं कि पूरा स्टाफ जो है होता है। एक अगर फाइव स्टार होटल का कमरा बनता है तो उसमें सौ लोगों की नौकरियाँ जुड़ी होती हैं।
लेकिन क्या हमारे पास में दोनों इंडस्ट्रीज साथ साथ चल रही हैं? एक तरफ हम मंदी की बात कर रहे हैं, दूसरी तरफ आने वाले दिनों में दो हफ्ते दो महीने जो बचे हैं उसमें दिल्ली शहर में कोई hotel का कमरा उपलब्ध नहीं होगा। ये हमारे यहाँ बड़ा कंट्राडिक्शन है। एक तरफ हम कह रहे हैं कि कमी है, मंदी है, फिर भी hotel का कमरा नहीं है। क्या इसका मतलब कैपेसिटी में इतनी प्रॉब्लम है, डिमांड सप्लाई इतनी ज़्यादा उसमें समस्या है?
जी, ऐसा ही है कि डिमांड सप्लाई की इशू है बहुत बड़ा कि हमारे यहाँ जो है presently one lakh one hundred fifty thousand rooms हैं और अनअप्रूव्ड कैटेगरी में हंड्रेड थाउजेंड रूम्स हैं। उसके अलावा ये सिर्फ जो है केटरिंग के लिए कि 5.2 मिलियन टूरिस्ट के लिए है। अगर हमको 11.2 मिलियन टूरिस्ट को देखना है तो हमको 100 परसेंट जो है ना इंक्रीज करना पड़ेगा नंबर ऑफ रूम्स को। प्रेजेंटली जो हम देख रहे हैं वो 60,000 रूम्स जो हैं अभी पाइपलाइन में है। अब उसका कारण है कि ये क्यों रूम नहीं बन पा रहे हैं, तो उसका सबसे बड़ा जो हम देखते हैं कि हमारे भी किसी भी स्टेट में, किसी भी प्रांत में उसकी मास्टर प्लान में कभी भी किसी hotel के लिए साइट नहीं मार्क की गई थी। तो मास्टर प्लान में उन्होंने कमर्शियल साइट थी, सिनेमा हॉल के लिए की थी, पर hotel के लिए नहीं की थी। तो अभी ये होता है कि आप कहीं पे भी कोई ज़मीन को देखते हैं कि इसमें hotel बनाना है तो आप उसको लेते हैं, उसका चेंज ऑफ लैंड यूज़ कराना पड़ता है, उसके पश्चात ही आप उस पर hotel बना सकते हैं, जिसमें खर्चा बहुत हो जाता है।
Tubar.com.